हेलो एवरीवन, मैं प्रियंका चौधरी आप सभी का स्वागत करती हूं अपने यूट्यूब चैनल Hindi Cafe में। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ हिंदी की पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो के पाठ नौबतखाने_में_इबादत चैप्टर के क्वेश्चन आंसर। तो डियर स्टूडेंट्स देखिए, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, शहनाई की दुनिया में डुमराव को क्यों याद किया जाता है? तो आंसर है, शहनाई की दुनिया में डुमराव को याद किए जाने की मुख्यतया दो कारण हैं। पहला है, शहनाई वादन के क्षेत्र में विश्व प्रसिद्ध बिस्मिल्ला खां का जन्म डुमराव गांव में हुआ। और दूसरा कारण है, शहनाई बजाने के लिए जिस रीढ़, रीढ़ क्या होती है बेटा? रीढ़ अंदर से पोली होती है जिसके सहारे शहनाई को फूका जाता है, मतलब उसमें फूंक मारी जाती है, उसे क्या कहते हैं? रीढ़। उस रीढ़ का प्रयोग किया जाता है। वह नरकट, वह कौन बेटा? वह रीढ़। नरकट, नरकट क्या है? एक प्रकार की घास है, उससे बनती है, जो डुमराव गांव के समीप सोन नदी के किनारे पाई जाती है। अब है क्वेश्चन नंबर सेकंड, बिस्मिल्ला खां को शहनाई की मंगल ध्वनि का नायक क्यों कहा गया है? तो आंसर देखिए बेटा, शहनाई को मंगल ध्वनि पैदा करने वाला यंत्र कहा जाता है। समारोहों में शहनाई की गूंज का अभिप्राय उस्ताद बिस्मिल्ला खां से है। वे काशी से विश्वनाथ बालाजी के मंदिर में अनेक मांगलिक उत्सव पर्वों पर शहनाई बजाते थे। वे अपनी मधुर शहनाई वादन कला के द्वारा हर व्यक्ति के मन को प्रभावित करने में सफल रहते हैं, इसलिए उन्हें शहनाई की मंगल ध्वनि का नायक कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, सुशीर वाद्यों से क्या अभिप्राय है? शहनाई को सुशीर वाद्यों में शाह की उपाधि क्यों दी गई होगी? आंसर देखिए बेटा, सुशीर बांस अथवा मुंह से फूंककर बजाए जाने वाले वाद्यों से निकलने वाली ध्वनि को कहा जाता है। इसी कारण सुशीर वाद्यों से अभिप्राय उन वाद्य यंत्रों से है जो फूंककर बजाए जाने पर ध्वनि उत्पन्न करते हैं, जैसे बांसुरी, शहनाई और बीन आदि। फूंककर बजाए जाने वाले वाद्य जिनमें नाड़ी, नाड़ी अर्थात रीढ़ होती है, उसको नय कहा जाता है। शहनाई की ध्वनि सबसे मधुर होने से इसे शाहने अर्थात सुशीर वाद्यों में शाह कहते हैं, क्योंकि यह वाद्य सभी सुशीर वाद्यों में सर्वश्रेष्ठ माना जाता है।
क्वेश्चन नंबर फोर है, आशय स्पष्ट कीजिए। और फोर का क्या है, फटा सुर न बख्शे, लुंगिया का क्या है, आज फटी है तो कल सी जाएगी। तो इसका आशय क्या है बेटा देखिए, शहनाई वादक बिस्मिल्लाह खां खुदा से विनती करते हैं कि हे खुदा, तू मुझे कभी फटा सुर न देना, उनका सुर ठीक ही रखना। उनका कितना? बिस्मिल्लाह खां का। लुंगिया अगर फटी रह गई तो कोई बात नहीं, आज यह फटी है तो कल सिल जाएगी, आज गरीबी है तो कल समृद्धि भी आ जाएगी। इस प्रकार उन्होंने कपड़ों की महत्ता न बताते हुए सुर की महत्ता बताई है। फोर्थ का ख देखिए बेटा, मेरे मालिक सुर बख्श दे, सुर में वह तासीर पैदा करके आंखों से सच्चे मोती की तरह अनगढ़ आंसू निकल आए। इसका आशय देखिए, बिस्मिल्लाह खां नमाज पढ़ते समय परमात्मा से प्रार्थना करते हैं कि हे ईश्वर, मुझे मधुर स्वर प्रदान कर, मेरे सुरों में ऐसा प्रभाव उत्पन्न कर दे जिसे सुनकर लोग प्रभावित हो उठे। उनकी आंखों से भाव आवेश में सच्चे मोतियों के समान आंसुओं की झड़ी लग जाए। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए बेटा, काशी में हो रहे कौन से परिवर्तन बिस्मिल्लाह खां को व्यथित करते थे? आंसर देखिए, समय के साथ साथ काशी में अनेक परिवर्तन हो रहे थे जो बिस्मिल्लाह खां को दुखी करते थे। पहला परिवर्तन था काशी के पक्का महल। पक्का महल क्या होते बेटा? काशी विश्वनाथ से लगा हुआ अधिकतम इलाका, उसको क्या कहते हैं? काशी का पक्का महल से मलाई बर्फ बेचने वाले जा चुके थे। दूसरा परिवर्तन क्या था? खान पान की पुरानी चीजें। पुरानी चीजें मतलब जो देसी घी से बनी हुई, जैसे कचौड़ी, जलेबी, अब नहीं मिलती थी। तीसरा परिवर्तन क्या हुआ? संगीत और साहित्य के प्रति लोगों में वैसा मान सम्मान नहीं रहा। चौथा क्या हुआ बेटा परिवर्तन? गायकों के मन में संगतकारों के प्रति सम्मान भाव नहीं रहा। और पांचवा परिवर्तन हुआ, हिंदू मुसलमानों में सांप्रदायिक सद्भाव में कमी आ गई थी। अब है बेटा क्वेश्चन नंबर सिक्स, पाठ में आए किन प्रसंगों के आधार पर आप कह सकते हैं कि सिक्स का क्या है, बिस्मिल्लाह खां मिली जुली संस्कृति के प्रतीक थे। तो आंसर देखिए बेटा, बिस्मिल्लाह खां हिंदू और मुसलमानों की मिली जुली संस्कृति के प्रतीक थे। वे स्वयं सच्चे मुसलमान थे।
उनकी मुस्लिम धर्म, उत्सवों और त्योहारों में गहरी आस्था थी। वे मुहर्रम सच्ची श्रद्धा से मनाते थे, पाँचों समय नमाज़ अदा करते थे। इसके साथ ही वे काशी विश्वनाथ और बालाजी के मंदिर में शहनाई बजाते थे। गंगा को मैया मानते थे। काशी से बाहर रहते हुए भी विश्वनाथ व बालाजी के मंदिर की ओर मुँह करके प्रणाम किया करते थे। अब सिक्स का ख है बेटा, वे वास्तविक अर्थों में एक सच्चे इंसान थे। इसका आंसर देखिए, बिस्मिल्लाह खां एक सच्चे इंसान थे। उन्होंने कभी धार्मिक कट्टरता तथा तंग दिली नहीं दिखाई। उन्होंने काशी में रहते हुए जहाँ काशी की परंपराओं को निभाया, वहीं मुसलमान होते हुए अपने धर्म की परंपराओं का भी सहजता के साथ निर्वहन किया। यद्यपि वे जीवन में फटेहाल रहे, लेकिन उन्होंने खुदा से केवल सुर ही मांगा। भारत रत्न आदि सर्वोच्च सम्मान पाकर भी वे अपने जीवन में सादगी एवं संवेदनशील पूर्वक रहे। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन बेटा, क्वेश्चन नंबर सेवन, बिस्मिल्लाह खां के जीवन से जुड़ी उन घटनाओं और व्यक्तियों का उल्लेख करें जिन्होंने उनकी संगीत साधना को समृद्ध किया। आंसर देखिए बेटा, बिस्मिल्लाह खां की संगीत साधना को समृद्ध करने वाले व्यक्ति और घटनाएँ निम्नलिखित हैं। पहला है बेटा, बालाजी के मंदिर के मार्ग में रसूलन बाई व बतूलन बाई दो बहनें थी जो ठुमरी ठुमरी क्या होता है बेटा, एक चलता गीत, टप्पे टप्पे होते हैं बेटा, गाने की एक शैली को टप्पे कहते हैं, आदि का गायन किया करती थी। उनके मन में, उनके किनके, बिस्मिल्लाह खां के मन में इन दोनों बहनों के कारण ही संगीत के प्रति लगाव उत्पन्न हुआ। सेकंड देखिए बेटा, बिस्मिल्लाह खां के नाना भी एक महान शहनाई वादक थे। वे नाना के शहनाई वादन को छुप छुप कर सुनते थे और चोरी से नाना की शहनाई उठाकर उसे बजाकर देखते थे। इससे उन्हें शहनाई बजाने की प्रेरणा मिली थी। तीसरा है बेटा, बिस्मिल्लाह खां के मामा एक अच्छे शहनाई वादक के साथ ही उनके उस्ताद भी थे। उन्होंने खां को शहनाई बजाने की कला सिखाई थी। फोर्थ पॉइंट देखिए बेटा, बिस्मिल्लाह खां कुलसुम हलवाइन की कचौड़ी तलने की कला में भी संगीत का आरोह अवरोह देखा करते थे।
और लास्ट है बेटा, अभिनेत्री सुलोचना की फ़िल्मों ने भी उनकी साधना को समृद्ध किया था। तो बेटा उनके जीवन में ये व्यक्ति और घटनाएँ हैं जिनसे उन्हें संगीत साधना को समृद्ध करने में सफलता मिली। I hope आपको ये क्वेश्चन आंसर क्लियर हो गए हो। तो डियर स्टूडेंट्स, यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.